गाइस, मैं हूं आपका दोस्त विवेक और आप देख रहे हैं बीबीएन मीडिया नेटवर्क। दोस्तों, आमिर भाई के जितने भी फैंस हैं, आप में से बहुत सारे हमें कमेंट सेक्शन में पूछ रहे थे कि ये फिल्म जो है Laal Singh Chaddha चाइना में कब रिलीज हो रही है, प्लीज़ भाई प्लीज़ आप बताओ। तो आज की इस वीडियो में आप बने रहो, हम पूरी जानकारी देने वाले हैं कि ये फिल्म चाइना में कब रिलीज हो रही है। दोस्तों, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा, इस फिल्म की जो भी बॉक्स ऑफिस कलेक्शन रिपोर्ट आती है वो मैं आपको बार बार अपडेट करता रहता हूँ इस फिल्म को लेकर और भी फिल्मों को लेकर। और साथ ही ये फिल्म थाईलैंड में कब रिलीज हुई, हांगकांग में कब रिलीज हुई, इतना बॉक्स ऑफिस आया, वो भी तमाम जानकारी हम आपको बताते रहते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं फिल्म चाइना में अब तक क्यों नहीं रिलीज हो पाई। तो दोस्तों, आठ तारीख को जो है हांगकांग और ताइवान में फिल्म रिलीज हुई, चाइना में भी रिलीज होने वाली थी, लेकिन सडनली चाइना में जो है इस फिल्म को रिलीज नहीं किया गया। इसका कारण यही था कि फिल्म जो है सेंसर बोर्ड में अटक गया, फिल्म में बहुत सारी जो वीडियो क्लिप हैं वो मेकर्स को हटाना पड़ा है। साथ ही दोस्तों, इस फिल्म को जो है चाइनीज लैंग्वेज में डब कर दिया जा चुका है और अभी हांगकांग में जो प्रेजेंट अभी ये फिल्म चल रही है वो चाइनीज लैंग्वेज में ही चल रहा है, ठीक है। चाइना का जो एक सोशल मीडिया है we go, वहाँ पे बहुत सारे ऐसे आमिर भाई के जितने भी फैंस हैं, मैंने देखा hashtag Laal Singh Chaddha search करके, तो वहाँ अपने में ही वो लोग एक्चुअली मैं देखा वहाँ पे कुछ जगहों पे मीडिया रिपोर्ट्स ऐसा क्लेम कर रही थी कि ये फिल्म को जो है नवंबर में रिलीज किया जा सकता है चाइना। और दोस्तों, गौर करने वाली ये बात है कि हाल ही फिलहाल आपने अभी एक न्यूज़ सुना होगा कि इस फिल्म का जो ओ टी टी राइट्स है वो नेटफ्लिक्स का हाथ बेच दिया गया है, ठीक है। और उसमें मेकर्स का कहना था कि इस फिल्म को नेटफ्लिक्स पर आप छः महीने बाद टेलीकास्ट करें। मेकर्स का कहना था कि हम अपनी फिल्मों को कुछ कंट्रियों में रिलीज कर रहे हैं, जैसे कि थाईलैंड में हुआ, ताइवान में हुआ, हांगकांग में हुआ, अप्रॉक्स चाइना में भी हुआ। उसके बाद जो है आप जनवरी में इस फिल्म को जो है टेलीकास्ट कीजिएगा नेटफ्लिक्स पे। तो वहाँ से जो खबर आ रही है इस फिल्म को नवंबर में जो रिलीज़ किया जाएगा, हो सकता है मे बी कि नवंबर के पहले सप्ताह में इस फिल्म को रिलीज कर दिया जाए। दोस्तों, इस फिल्म का ऑलरेडी चाइनीज़ में डबिंग हो चुका है, जो खर्च लगना था चाइनीज़ में डब करने में ऑलरेडी इस फिल्म को कर लिया जा चुका है। हाँ, फिल्म रिलीज होने में वहाँ पे थोड़ा दिक्कतें आ रही है, जिसको लेकर मेकर्स वहाँ पे काम कर रहे हैं। और मेकर्स को भी पता है कि सीक्रेट सुपरस्टार इंडिया में मात्र साठ करोड़ कमाई, लेकिन चाइना में आठ सौ करोड़ कमाया। तो ऐसे मेकर्स बैठने वाले तो है नहीं, मे बी नवंबर में इस फिल्म को रिलीज कर दिया जा सकता है, ऐसा बहुत सारी मीडिया रिपोर्ट्स क्लेम कर रही है।